दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, RAILWAY, PSC, POLICE, TEACHER exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। राह संघर्ष की जो चलता है वही संसार को बदलता है, जिसने रातों से जंग जीती है सूर्य बनकर वही निकलता है। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 2 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले यदि अभी तक आपने चैनल को Subscribe नहीं किया है, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जल्दी शेयर कर दीजिए ताकि सभी दोस्तों की हेल्प हो सके जितने भी आपके फ्रेंड्स तैयारी कर रहे हैं। और दोस्तों वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें, प्रत्येक govt exam के लिए एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों, तेलंगाना हाई कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? दोस्तों तेलंगाना उच्च न्यायालय के पहले चीफ जस्टिस मुख्य न्यायाधीश बन गए हैं बी राधाकृष्णन, यानी कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों जो बी राधाकृष्णन इन्होंने तेलंगाना हाई कोर्ट के पहले मुख्य न्यायाधीश के रूप में इन्होंने पदभार संभाल लिया है। और दोस्तों उन्हें आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के राज्यपाल जो हैं ई एस एल नरसिम्हन ने इनको जो पद की शपथ दिलाई है। ठीक है, और दोस्तों हैदराबाद में हाई कोर्ट के जो है विभाजन के बाद तेलंगाना के लिए अलग उच्च न्यायालय 1 जनवरी 2019 को अस्तित्व में आया है। दोस्तों आपको बता दें कि विजयवाड़ा में आंध्र प्रदेश उच्च न्यायालय भी जो है 1 जनवरी 2019 से अस्तित्व में आ जाएगा। तो वर्तमान में हो जाएंगे भारत में 25 हाई कोर्ट। ठीक है, 25 हाई कोर्ट हो जाएंगे, ये जरूर पॉइंट याद रखिएगा। इसके अलावा दोस्तों अगर बात करें तेलंगाना की, तेलंगाना भारत का उनतीसवां राज्य बना था दो हज़ार दो हज़ार दो जून दो हज़ार चौदह में। ठीक है, 2 जून 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग होकर भारत का उनतीसवां राज्य बना था। तेलंगाना की कैपिटल हैदराबाद, वर्तमान में सीएम है यहाँ के के चंद्रशेखर राव, जो कि लगातार दूसरी बार बने हैं। और ये आप जरूर याद रखिएगा, वर्तमान में 25 हाई कोर्ट। ठीक है, तेलंगाना हाई कोर्ट के नए पहले मुख्य न्यायाधीश कौन बन गए हैं? बी राधाकृष्णन। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो यदि पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें। इस वीडियो को टारगेट लाइक कितना है आज का? 15,000 लाइक्स। तो फटाफट वीडियो लाइक करके अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। दूसरा क्वेश्चन है, कादर खान का 31 दिसंबर 2018 को निधन हो गया है, वह एक प्रसिद्ध क्या थे? तो दोस्तों आप सबको पता होगा ये प्रसिद्ध अभिनेता थे। यहाँ से आप फैक्ट जरूर याद रखिएगा जो हमको आपको बताने जा रहा हूँ। इनका निधन 31 दिसंबर को हुआ है। उन्होंने दोस्तों जो है 1973 में, ठीक है, 1973 में फिल्म दाग से जो है अपने करियर की अभिनय, अभिनय की शुरुआत की थी और 300 से अधिक फिल्मों में अभिनय किया है। ठीक है, तो ये जरूर याद रखिएगा, 1973 में फिल्म दाग से अपने अभिनय की शुरुआत की थी उन्होंने। और दोस्तों उन्होंने दो हज़ार दो सौ पचास से अधिक फिल्मों के संवाद भी लिखे हैं और साथ ही साथ एक संवाद लेखक के रूप में भी उनकी फिल्म, पहली फिल्म जो थी जवानी दीवानी थी। ठीक है, और एक वो पटकथा लेखक भी थे। तो कादर खान का निधन 31 दिसंबर को हो गया, प्रसिद्ध अभिनेता थे।
तो ये आप पॉइंट जरूर याद रखें। उनका जन्म कब हुआ था दोस्तों? 22 अक्टूबर 1937 में, ठीक है, उन्नीस सौ सैंतीस में, 22 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतीस को उनका जन्म हुआ था। जन्म भी याद रखिएगा, साथ ही साथ निधन 31 दिसंबर को हुआ है, ठीक है। चलिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, आप हमें Instagram पे जरूर फॉलो कर लें, वहाँ पे मैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन क्विज डेली पोस्ट करता हूँ। Online Study Point अपने Instagram से सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। हमारा अगला क्वेश्चन दोस्तों, रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों ये most important question, railway board के नए अध्यक्ष चेयरमैन बन गए हैं विनोद कुमार यादव। कौन बन गए? विनोद कुमार यादव, ठीक है। और उन्होंने दोस्तों अश्विनी लोहानी का स्थान लिया है, अश्विनी लोहानी का, ठीक है, जो कि इकतीस दिसंबर को ये रिटायर हो गए हैं। दोस्तों आपको बता दें कि दक्षिण मध्य रेलवे के महाप्रबंधक थे, दक्षिण मध्य रेलवे के महाप्रबंधक थे। और दोस्तों आपको बता दें कि इंडियन रेलवे सर्विस और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर्स के उन्नीस सौ उन्नीस सौ अस्सी बैच के अधिकारी हैं, ठीक है। तो रेलवे बोर्ड के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? विनोद कुमार यादव को, जो कि अश्विनी लोहानी का स्थान लिए हैं। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रेलवे मंत्री वर्तमान में कौन है? पीयूष गोयल है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ, किस राज्य ने किसानों के लिए कृषि कृषक बंधु योजना के तहत दो कल्याणकारी पहल की घोषणा की है? तो कि दोस्तों पश्चिम बंगाल ने, ठीक है, ऑप्शन बी पश्चिम बंगाल। देखिए दोस्तों पश्चिम बंगाल गवर्नमेंट ने इकतीस दिसंबर को किसानों के लिए दो कल्याणकारी पहल की घोषणा की है और दोनों पहले जो कृषि कृषक बंधु योजना का हिस्सा है और ये एक जनवरी दो हज़ार उन्नीस से लागू होंगी। देखिए दोस्तों जो पहला है पहल है ये मृतक किसान के परिवार को जो दो लाख रुपए प्रदान करेगा और दूसरी पहल के अंतर्गत दोस्तों किसानों के एक एकड़ भूमि और इसमें जो है एक एकड़ भूमि पर फसल उगाने के लिए वर्ष में दो बार पच्चीस सौ रुपये मिलेंगे, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा। पश्चिम बंगाल की राजधानी है कोलकाता, गवर्नर हैं केसरी नाथ त्रिपाठी जी और सीएम है ममता बनर्जी, ठीक है। तो ये फैक्ट आप भी याद रखिएगा पश्चिम बंगाल से रिलेटेड। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों, वीडियो को लास्ट तक देख, देखते रहिए, एक एक क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। भारत सरकार ने चार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में कितने करोड़ रुपए का निवेश किया है? दोस्तों भारत सरकार ने चार सार्वजनिक बैंकों में निवेश किया है दस हज़ार आठ सौ बयासी रुपये, ठीक है, दस हज़ार आठ सौ बयासी करोड़ रुपए, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। देखिए दोस्तों यह लगभग आधा दर्जन सार्वजनिक क्षेत्र के उधारदाताओं में निवेश किए जाने वाले अट्ठाईस हज़ार छः सौ पंद्रह करोड़ रुपए की पूंजी के एक हिस्सा है। और ये चार सार्वजनिक बैंक कौन कौन से हैं जिनमें निवेश किए है? तो ये हैं दोस्तों UCO bank, bank of Maharashtra, syndicate bank और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया। कौन कौन से? UCO bank, bank of Maharashtra, syndicate bank और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। तो देखिए दोस्तों ये आप याद रखिए पीएसबी यानी पब्लिक सेक्टर बैंक्स वर्तमान में कितने हैं? इक्कीस बैंक है, ठीक है, ट्वेंटी वन, ये जरूर पॉइंट याद रखिएगा। तो भारत सरकार ने चार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों को कितने करोड़ रुपए का निवेश किया है? दस हज़ार आठ सौ बयासी करोड़ रुपए का, ठीक है, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स दोस्तों, हाल ही में फिलीपींस में कौन सा उष्णकटिबंधीय तूफान आया? दोस्तों हाल ही में फिलीपींस में उस्मान उष्णकटिबंधीय तूफान आया, ठीक है। देखिए दोस्तों इस तूफान की वजह से भारी बारिश हुई और फिलीपींस के मनीला में जो है इसमें घातक भूस्खलन भी शुरू हो गया, ठीक है। उस्मान याद रखिएगा, फिलीपींस में जो है उष्णकटिबंधीय तूफान है। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन्थ है।
चक्रवात गाजा से प्रभावित लोगों के लिए तमिलनाडु को कितना पैसा दिया जाएगा? चक्रवात गाजा से प्रभावित लोगों के लिए दोस्तों ग्यारह सौ छियालीस करोड़ रुपए दिया जाएगा, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, गृह मंत्री राजनाथ सिंह की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय समिति के द्वारा अनुमोदन इसमें प्रदान किया गया है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ दिवस कब मनाया जाता है? DRDO defence research development organisation, Hindi में रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन दिवस मनाया जाता है एक जनवरी को, ठीक है, एक जनवरी को, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, रक्षा क्षेत्र में शोध कार्य को बढ़ाने के लिए डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? 1958 में हुई थी, ठीक है, 1958 में हुई थी। इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है जरूर याद रखिएगा, डीआरडीओ के वर्तमान में अध्यक्ष हैं जी सतीश रेड्डी, ठीक है। और डीआरडीओ जो है रक्षा मंत्रालय के रक्षा अनुसंधान और विकास विभाग के तहत काम करता है। वर्तमान में रक्षा मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन जी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। भारतीय विज्ञान कांग्रेस का विषय क्या था? जो 2019 में भारतीय विज्ञान कांग्रेस होगा, इसका विषय क्या होगा? दोस्तों इसका विषय होगा future India science and technology, यानी कि इसका ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ये होगा इस बार का जनवरी दो हज़ार उन्नीस में जो होगा। चलिए, और तीन जनवरी से स्टार्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है हमारा, हवाई अड्डे की तर्ज पर निम्नलिखित में सर्वप्रथम किस भारतीय रेलवे स्टेशन को तैयार किया जाएगा? हबीबगंज, मध्य प्रदेश। देखिए दोस्तों, भारतीय रेलवे स्टेशन विकास निगम के तहत बनाए जाने वाले यात्रियों के लिए 50 वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन 2022 तक पूरे किए जाएंगे और इन स्टेशन में दोस्तों हवाई अड्डों जैसी सुविधाएं उपलब्ध होंगी। और इस योजना में मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है, पहला वर्ल्ड क्लास रेलवे स्टेशन बनने जा रहा है, ठीक है। तो ये हो जाएगा हबीबगंज मध्य प्रदेश, याद रखिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। फिर हमारा दोस्तों क्वेश्चन नंबर इलेवन है, भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन निम्नलिखित में किस शहर में किया जाएगा? तो किया जाएगा दोस्तों पंजाब जालंधर में, ठीक है, जालंधर पंजाब में, ऑप्शन भी करेक्ट हो जाएगा। देखिए दोस्तों, एक सौ छठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस का आयोजन पंजाब में जालंधर में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में किया जाएगा। इसका आयोजन तीन से सात जनवरी दो हज़ार उन्नीस को किया जाएगा। और इस बार का विषय मैंने आपको बताया future India science and technology है, ठीक है, जरूर याद रखिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहाँ पे होगा? जालंधर पंजाब में लवली प्रोफेशनल यूनिवर्सिटी में। फिर हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में सेंटिनेल चर्चा में है, ये भारत में निम्नलिखित में किस स्थान पर पाए जाते हैं? तो अंडमान में पाए जाते हैं, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, अंडमान में सेंटिनेल जनजाति के लोग पाए जाते हैं और इन्हें सेंटी सेंटिनलीज कहा जाता है, ठीक है, सेंटिनलीज। सेंटिनेल आप याद रखिए कि जनजाति है, अंडमान में पाई जाती है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टीन है दोस्तों हमारा, अंडमान और निकोबार के निम्नलिखित में से किस द्वीप का नाम बदलकर नेताजी द्वीप रखा गया है? रॉस द्वीप, ठीक है, ऑप्शन सी रॉस द्वीप, ठीक है, रॉस द्वीप। देखिए दोस्तों, नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वारा अंडमान और निकोबार द्वीप में तिरंगा फहराने की पचहत्तरवीं वर्षगांठ पर मोदी जी जो है यहाँ की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में कार्यक्रम के दौरान तीन द्वीपों का नाम बदलने की घोषणा की है। रॉस द्वीप का नाम बदलकर अब क्या हो जाएगा? नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप रखा जाएगा और नील द्वीप को शहीद द्वीप और हैवलॉक द्वीप को स्वराज द्वीप के नाम से जाना जाएगा, ठीक है। तो ये तीनों द्वीप आप याद रखिएगा। अंडमान निकोबार के किस द्वीप का नाम बदलकर नेताजी द्वीप रखा गया? रॉस द्वीप का। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। जैव विविधता परिषद के तहत भारत ने कितने जैव विविधता लक्ष्य निर्धारित किए हैं? बारह, ट्वेल्व, ठीक है, ऑप्शन है करेक्ट हो जाएगा। अब देख लेते हैं दोस्तों लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, एक सौ छठवीं भारतीय विज्ञान कांग्रेस किस राज्य में आयोजित की जाएगी? तो ये किया जाएगा पंजाब जालंधर में। मैंने आपको बताया, काफ़ी सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और डिटेल में लिखा था। अब देख लेते दोस्तों आज का सवाल क्या काफ़ी इंपॉर्टेंट, बहुत महत्वपूर्ण है। केंद्रीय सूचना आयोग में मुख्य सूचना आयोग किसे नियुक्त किया गया? फटाफट ज़्यादा से ज़्यादा लोग कमेंट करेंगे, जल्दी से कमेंट करिए। तो इसका आंसर पता है तो डिटेल में लिखेंगे आप लोग। केंद्रीय सूचना आयोग के बारे में भी सारी जानकारी लिखेंगे, एक एक लाइन लिख के आप लोग जो है फुर्सत हो जाते हैं। जल्दी जल्दी आप लोग डिटेल में लिखिए ताकि आपको चीज़ें याद रहे, ठीक है दोस्तों। चलिए, तो इसके अलावा दोस्तों वीडियो पसंद है प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। और दोस्तों आप हमें Facebook page online Study Point search करके जरूर फॉलो कर लें, साथ ही Instagram में सभी का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, ठीक है। वीडियो पसंद आए लाइक शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए आप स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।